हेलो गाइस, आइए हम लोग बिटकॉइन के चार्ट को एनालिसिस करते हैं। तो बिटकॉइन के चार्ट में हमने आप जाकर पीछे 10 दिन 15 दिन का देख लीजिएगा, जहाँ जहाँ जो जो लेवल दिए हैं एग्जैक्ट वही लेवल हिट हुआ है और जितना भी एनालिसिस है वो करेक्ट है। यहाँ पे हमने बोला कि मार्केट में आप देखिए कि प्राइस एक्शन जो क्या कह रहा है, यहाँ पे प्राइस एक्शन यहाँ बुलिश है, यहाँ से बाइंग आई, यहाँ डबल टॉप बना के मार्केट नीचे आया, इसका 50% सेकेंड बाइंग आ गई। अब ये मार्केट जो है यहाँ से, चूँकि अगर हम यहाँ से पकड़ के चलते हैं तो इसका ये 50% होगा। आप ना विश्वास है तो लीजिए हम लगा देते हैं यहाँ पे। देखिए ये जो है सो पॉइंट फाइव और पॉइंट सिक्स से बाइंग आ गई है। तो अब यहाँ से बाइंग जो आई है तो हमारे पास में जो नेक्स्ट टारगेट है ये टारगेट है, और इसके बाद फिर ये है, फिर बहत्तर हज़ार का टारगेट मैंने दे के रखा है। और देखिए कितनी शानदार बाइंग आई है। मैंने कल भी बोला था कि शॉर्ट करने की अभी कोशिश नहीं करना आप, आप जो है सो बस बाई ऑन डीप रहो, जब भी डीप में मिले तो बस बाई करके चलना है, शॉर्ट नहीं करना है, क्योंकि शॉर्ट करोगे तो फिर मामला फंस जाएगा, क्योंकि मार्केट के ट्रेंड के अगेंस्ट में आप जा रहे हो। अब प्राइस एक्शन यहाँ पे अभी देखिए क्या होता है कि मार्केट जब बुलिश होता है या बियरिश होता है, बीच बीच में जो है सो शॉर्ट टर्म के लिए बियरिश प्राइस एक्शन बनता है। जैसे मान लीजिए कि हम यहाँ से पकड़ें तो यह एक यहाँ से ये 50% एक ये लो लग गया, लेकिन ये जो लो है वो जो है सो मेन ट्रेंड के, मान लीजिए ये मेन ट्रेंड है, यहाँ से अगर हम फिबोनाची को मार्क करोगे तो पॉइंट फाइव और पॉइंट सिक्स पे है। तो भले मार्केट जब एक अच्छा खासा रैली कर देता है तो रिट्रेसमेंट लेने के लिए नीचे तो आएगा ही आएगा, लेकिन वो रिट्रेसमेंट छोटा रिट्रेसमेंट होगा, बड़ा रिट्रेसमेंट नहीं होगा। वहाँ भले आपका दो चार पाँच सौ रुपये बन जाए, लेकिन ट्रेंड मिस हो जाएगा उसके चक्कर में। तो आप एक डायरेक्शनल पकड़ के चलिए कि अभी इस डायरेक्शन में मार्केट मान लीजिए कि ये गया ऊपर, फिर रिट्रेस करके फिर ये जा रहा है ऊपर, तो हमें रिट्रेसमेंट पे बाइंग का पोजीशन बनाना है, शॉर्ट करने के बारे में मत सोचना आप, क्योंकि हर बार तो फिर क्या होगा कि आपको बड़ा पैसा मिस हो जाएगा, छोटे-छोटे पैसा में फंस जाओगे और फिर आपके यहाँ से ट्रेड छूटने लगता है। ये कई बार होता है ट्रेडर के साथ में या इन्वेस्टर के साथ में कि वो छोटा-छोटा जब ट्रेड पकड़ना शुरू कर देगा तो बड़ा ट्रेंड आपके हाथ से मिस हो जाएगा। जैसे मान लीजिए कि हमने यहाँ पे इसको बाई किया, तो जब यहाँ पे बाई किया तो यहाँ पे आपको चौदह हज़ार डॉलर दिख रहा है ना भाई, यहाँ पे पाँच सौ और हज़ार डॉलर के चक्कर में चौदह हज़ार कैप्चर तो नहीं हो पाएगा। तो इस चीज़ को आप समझिए, अगर आप इस तरह से काम करेंगे तो बड़ा पैसा बनेगा, नहीं तो बस ऐसे ही आपका दो चार सौ रुपया बनते रहेगा और आप उसमें परेशान रहेंगे। ठीक है, वीडियो पसंद है तो सब्सक्राइब कर।